हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 11th की बुक aaroh पद्य भाग में संकलित कविता heh bhookh mat machal और हे मेरे jhuhi ke phool जैसे ईश्वर पढ़ेंगे, जो कवित्री अक्का महादेवी द्वारा रचित है। इनका जन्म कर्नाटक में हुआ था और इन्होंने चन्न मल्लिकार्जुन यानी कि शिव की आराधना की। यहाँ इनके दो वचन पाठ्यक्रम में लिए गए हैं। इन दोनों वचनों का अंग्रेजी से अनुवाद केदारनाथ सिंह ने किया है। पहले वचन में इंद्रियों पर नियंत्रण का संदेश दिया गया है, जो कि उपदेश ना होकर प्रेम भरा भक्ति भाव है, और दूसरे वचन में एक भक्त का ईश्वर के प्रति समर्पण है। चलिए स्टार्ट करते हैं। heh bhookh mat machal, प्यास तड़प मत, हे नींद मत सता। कवित्री इन पंक्तियों में भूख से कहती है कि heh bhookh mat machal, अर्थात तू मचल कर मुझे परेशान मत कर, मेरी भक्ति में किसी भी तरह की बाधा मत बन। और प्यास को कहती है कि हे प्यास, तू मेरे मन में और किसी चीज को ज्यादा पाने की इच्छा मत जगा, क्योंकि किसी भी भक्त या साधक के लिए भूख प्यास पर नियंत्रण करना जरूरी होता है। हे नींद मत सता, अर्थात जब हम आराधना करते हैं तो व्यक्ति के अंदर नींद से आलस्य से भर जाता है और इंसान प्रभु भक्ति को भूल जाता है। क्रोध मचा मत उथल पुथल, हे मोह पाश अपने ढील, लोभ मत ललचा। और क्रोध से कहती है कि हे क्रोध, तू उथल पुथल मत मचा, अर्थात क्रोध से गुस्से में जब इंसान का मन बेचैन हो जाता है तो वह अपने सोचने समझने की शक्ति को खो देता है। और वह मोह अर्थात लोभ से कहती है कि वे अपने पाश अर्थात बंधन को ढीला कर दे, क्योंकि लोभ के कारण ही इंसान एक दूसरे का नुकसान करने की सोचता है। और लोभ से कहती है कि हे लोभ, तू इंसान को ललचाना छोड़ दे, साधक को इन सब से बचकर रहना चाहिए। हे मद मत कर मदहोश, ईर्ष्या जला मत। कवित्री इन पंक्तियों में कहती है कि मद अर्थात नशा भी इंसान का विवेक खो देता है। इंसान नशे में चूर होकर अपना होश खो बैठता है और वह मदहोश अर्थात सोचने समझने की शक्ति से दूर हो जाता है। और ईर्ष्या अर्थात जलन की भावना भी व्यक्ति को कमजोर बना देती है। एक दूसरे से जलने की भावना से नुकसान ही होता है। और ईर्ष्या से कहते कि तू मनुष्य को जलाना छोड़ दे, मनुष्य को अधिक पागल ना बना। ओ चराचर मत चूक अवसर, आई हूँ संदेश लेकर चन्न मल्लिकार्जुन का। कवित्री इन पंक्तियों में चराचर अर्थात संसार के प्राणियों को संबोधित करते हुए कहती है कि तुम्हारे पास शिव भक्ति का जो अवसर है उससे चूकना नहीं चाहिए। कवित्री भगवान शिव का संदेश लेकर आई है। हमें प्रभु भक्ति के लिए अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण करना जरूरी है। इंसान भूख, प्यास, नींद, क्रोध, मोह, मद, ईर्ष्या के कारण भगवान शिव से दूर हो जाता है, इसलिए इन पर नियंत्रण जरूरी है। इन पंक्तियों में जो काव्यगत सौंदर्य है वो इस प्रकार है। प्रभु भक्ति के लिए इंद्रियों के नियंत्रण पर बल दिया गया है, शांत रस का प्रयोग किया गया है, संबोधन शैली का प्रयोग किया गया है, और खड़ी बोली का प्रयोग हुआ है। मत मचल, मचा मत में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। चलिए दूसरा पद स्टार्ट करते हैं। इस वचन में कवित्री ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण का भाव व्यक्त करती है और वह अपने अहंकार को खत्म करके ईश्वर की भक्ति में खो जाना चाहती है। हे मेरे jhuhi ke phool जैसे ईश्वर, कवित्री ईश्वर से प्रार्थना करती है और कहती है कि हे मेरे jhuhi ke phool जैसे ईश्वर, यानी कि जैसे जूही का फूल सुगंधित होता है, वह ईश्वर को भी कोमल और परोपकारी के रूप में मानती है और उन्हें कहती है कि हे मेरे jhuhi ke phool जैसे ईश्वर, मंगवाओ मुझसे भीख और कुछ ऐसा करो कि आप मुझसे भीख अर्थात भिक्षा मंगवाइए और मुझसे ऐसे काम करवाइए जिससे मेरा अहंकार खत्म हो जाए। मेरे सामने इस तरह की परेशानियां खड़ी कर दो जिससे मुझे भीख मांगनी पड़े और इससे मेरा अहंकार खत्म हो जाएगा। कि भूल जाऊं अपना घर पूरी तरह, झोली फैलाऊं और ना मिले भीख। कवित्री कहती है कि हे ईश्वर, कुछ ऐसा करो कि मैं अपने परिवार के मोह से दूर हो जाऊं और आपकी भक्ति भावना में ही अपना घर बार सब कुछ भूल जाऊं, और अगर भीख मांगने के लिए झोली फैलाऊं तो मुझे कहीं से भी भीख ना मिले, कहीं से भी मुझे कुछ ना प्राप्त हो। कोई हाथ बढ़ाए कुछ देने को तो वह गिर जाए नीचे, और यदि कोई कुछ देने के लिए हाथ भी बढ़ाए तो वह भी नीचे गिर जाए, यानी कि मुझे कुछ भी ना मिले। और यदि मैं झुकूं उसे उठाने तो कोई कुत्ता आ जाए और उसे झपट कर छीन ले मुझसे, और यदि उस गिरे हुए सामान को वह उठाने के लिए झुके तो कोई कुत्ता वहां आ जाए और उसे झपट कर छीन कर ले जाए। कवित्री इन पंक्तियों में त्याग का भाव बता रही है क्योंकि वह मान अपमान के दायरे से बाहर निकलकर ईश्वर की भक्ति में खोना चाहती है। इन पंक्तियों में जो काव्यगत सौंदर्य है वो इस प्रकार है। jhuhi ke phool जैसे ईश्वर में उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है और मंगवाओ मुझसे वह कोई कुत्ता में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है। घर सांसारिक मोह माया का प्रतीक है और कुत्ता शब्द सांसारिक जीवन का परिचायक है।